नमस्कार, मैं हूं praveen gautam. हकीम लुकमान वाला कटाक्ष करते हुए मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने आज एक बार फिर विपक्षी नेताओं का मजाक उड़ाया और दावा किया कि उनकी टीम ने इस चुनाव में पांच एम पर जबरदस्त काम किया है, जिसको दुनिया को देखना चाहिए। लेकिन दोस्तों, हम वीडियो में आपको बताएंगे कि मुख्य चुनाव आयुक्त किन पांच एम पर काम नहीं कर पाए। अगर उन पांच एम पर काम किया होता और छठे एम पर एक्शन लिया होता तो विपक्ष कोई मुद्दा नहीं बनाता, देश में कोई सवाल नहीं उठता। आखिरकार वो पांच एम कौन से हैं, वीडियो में पूरा विश्लेषण करेंगे। पहले आपको बताते हैं कि किन पांच एम का जिक्र किया मुख्य चुनाव आयुक्त ने और उन पर वरिष्ठ पत्रकारों की राय भी आपको सुनाएंगे। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार ने बात की money power, muscle power, misinformation और एमसीसी यानी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट की। इन सब मुद्दों को लेकर राजीव कुमार क्या दावा करते हैं और इतनी बड़ी बात बोल जाते हैं कि हमने मंत्रियों को भी रोकने का काम किया। क्या कहते हैं राजीव कुमार, पहले उनका बयान सुनते हैं, उसके बाद विश्लेषण करेंगे।
नेक्स्ट एमसीसी वायलेशंस की बात करते हैं, इसके बारे में भी काफी बातें हुई। हमने पहली बार सुओ मोटो पब्लिश किया दो बार कि हमारी क्या हमें पिटिशंस मिली एमसीसी की और क्या उसका हमने जवाब दिया। Over 90% of 495 major complaints which we received, we have conveyed it through the two, uh, two press notes also to everybody, giving details of what happened. And see, जो, जो हुआ और जो नहीं हुआ, मैं आपको वो दिखाने की कोशिश करता हूं जो नहीं हुआ एमसीसी में। जैसे मैं बोल रहा था ना, कहीं साड़ी बटी, ना कुकर बटा, ना सिलाई बटी, मशीन्स बटी, कैश का डिस्ट्रीब्यूशन नहीं हुआ। वायरल फोटोज होती थी पहले, आप सब लोग देखते थे वायरल फोटोज की कोई दारू दे रहा है, मुर्गा दे रहा है, पार्टीज कर रहा है, टेंट्स लगे हुए हैं। कहीं देखने को मिली इस बार? नहीं मिली। कैश एम्बुलेंस में जा रहा है, ऑफिसर्स की गाड़ीज में जा रहा है, गाड़ियों में जा रहा है, कहीं नहीं देखने को मिला। हमने देखना, हमने देखा ही नहीं वो कि जो नहीं हुआ, जो एक दो चीज हुई उस पर हम लगे। कहीं बैनर्स देखिए कहीं हुए क्या, कहीं होर्डिंग्स हुई क्या, कहीं दस बजे के बाद शोर हुआ क्या, रैलीज में डिस्टर्बेंस हुई क्या, ethical use of social media, इसकी guidelines they will also remain with everybody now. Guidelines on data collection, beneficiaries को प्रोस्पेक्टिव तरीके से प्रो बोनो के नाम पे आप, हम जीतेंगे तो आपको ये देंगे, इसको रोका गया, कहीं नहीं हुआ उसके बाद, एक दो जगह के बाद। Constitutional authorities, ministers, you know whom I am referring, I don't want to name, everybody was stopped. Take down of controversial, uh, tweets, you are all aware of what happened.
तो राजीव कुमार दावा करते हैं कि बड़े-बड़े मंत्रियों को हमने रोका, हम नाम नहीं लेना चाहते, लेकिन एमसीसी को पूरी तरह से लागू करवाया। ये दावा करते हैं और बताते हैं कि पैसा नहीं बटा, मटन मछली वगैरह जो इंतजाम किया जाता है वो नहीं हुआ। हालांकि जगह-जगह से बहुत सारी तस्वीरें ऐसी सामने आई थी, शायद राजीव कुमार की उन खबरों पर नजर नहीं पड़ी होगी। लेकिन जो बड़ा दावा किया गया कि मंत्रियों को भी हमने रोका, आपने देखा होगा कि देश के प्रधानमंत्री शुरू से लेकर आखिर तक हिंदू मुस्लिम राजनीति करते रहे।
और मुझे तो अभी हमारे साथी बता रहे थे बोले लव जिहाद शब्द जो है ना वो सबसे पहले झारखंड में आया।
PM Modi से लेकर स्मृति ईरानी जैसे नेता बोलते रहे कि अगर फला की सरकार आ गई तो मंदिर पर ताला जड़ देंगे, हिंदू मुस्लिम राजनीति की गई, क्या उन पर कोई एक्शन लिया गया? देश को तो मालूम नहीं चला। press conference में किसी पत्रकार ने सवाल भी नहीं पूछा और राजीव कुमार ने इस बात का जिक्र तक नहीं किया कि शिकायतों के बावजूद, आपकी चिट्ठी में यह माने के बावजूद कि ऐसे बयान देश के लिए खतरनाक हैं, आपने कोई एक्शन नहीं लिया। शुरू से लेकर आखिर तक क्या प्रधानमंत्री के बयानों में कोई बदलाव आया? आखिरी के भाषण तक भी PM Modi हिंदू मुस्लिम राजनीति करते रहे और राजीव कुमार कहते हैं कि हमने बड़े मंत्रियों को भी रोकने का काम किया। आपने जो चिट्ठी लिखी राजीव कुमार, चुनाव आयोग ने PM Modi के बयानों को लेकर, कई मंत्रियों के बयानों को लेकर जेपी नड्डा के नाम जो चिट्ठी लिखी थी, उसमें भी PM Modi का नाम तक नहीं लिया। अगर उन एम का नाम लिया होता, एम फॉर modi, तो शायद विपक्षी नेता सवाल नहीं उठाते। पहले आपको बताते हैं कि किस एम को लेकर राजीव कुमार एक्शन लेते तो कोई मुद्दा नहीं बनता। पहला एम मुस्लिम वाला जो बयान, PM Modi जो मुस्लिम आरक्षण की बात करते रहे और बहुत सारे शब्दों का इस्तेमाल उन्होंने किया, घुसपैठिया शब्द का इस्तेमाल किया, ज्यादा बच्चे पैदा करने वाले शब्द का इस्तेमाल किया, तरह-तरह की बातें की गई धर्म की राजनीति को लेकर। मंगलसूत्र वाला जो उन्होंने बयान दिया कि आपका मंगलसूत्र छीन लेंगे, अगर मंगलसूत्र पर काम किया होता। मटन मछली वाला जो बयान उन्होंने दिया, जो नेताओं के खान पान को लेकर भी वो बोलते रहे कि देखिए दिखा दिखाकर मछली खा रहे हैं, जाकर नेताओं के घर मटन खा रहे हैं। मंदिर मस्जिद की जो राजनीति की गई, देश के लोगों को डराया गया कि फला की सरकार आ गई तो राम मंदिर पर बाबरी ताला जड़ देंगे। तरह तरह के बयान तमाम नेताओं के आए, प्रधानमंत्री, स्मृति ईरानी और बहुत सारे नेताओं के। मुजरा का जो इस्तेमाल किया कि अपने वोट बैंक के सामने चाहे विपक्ष वाले जाकर मुजरा करें,
अपने वोट बैंक की गुलामी करनी है तो करें, उनको वहाँ जाके मुजरा करना है तो भी करें।
इस तरह के बयान प्रधानमंत्री ने दिए। ये पांच एम है, अगर इन्हें लेकर छठे एम यानी modi पर एक्शन लिया होता तो आप पर कोई सवाल नहीं उठाता। एक ही व्यक्ति पर एक्शन काफी था, आपको वाकई निष्पक्ष मान लिया होता, लेकिन चिट्ठी में आपने PM Modi का नाम तक नहीं लिखा। और इसे लेकर वरिष्ठ पत्रकार Vinod Sharma क्या लिखते हैं, Vinod Sharma क्या कहते हैं मुख्य चुनाव आयुक्त को कि डियर राजीव कुमार, कृपया हमें बताइए कि आपने जो पार्टियों के चीफ को चिट्ठी लिखी उसकी बजाय अगर आपने इंडिविजुअल लीडर्स यानी पीएम नरेंद्र modi और rahul gandhi को ही चिट्ठी लिखी होती उनके विवादास्पद भाषण के लिए, तो आखिरकार आपने ऐसा क्यों नहीं किया, उनके नाम से चिट्ठी क्यों नहीं लिखी? ये Vinod Sharma राजीव कुमार से सवाल पूछ रहे हैं। और Vinod Sharma इस बात को लेकर आगे हैरानी जताते हैं कि किसी ने भी ये सवाल उनकी press conference में नहीं किया, ये मुझे और ज्यादा हैरान करता है। मतलब वहां इतने सारे पत्रकार मौजूद थे लेकिन किसी ने सवाल नहीं किया कि आपने PM Modi पर एक्शन क्यों नहीं लिया, आपने PM Modi के नाम से नोटिस क्यों नहीं दिया, उसके बजाय जेपी नड्डा को लेटर लिखा गया। और PM Modi की इस press conference को लेकर Prashant Tandon वरिष्ठ पत्रकार क्या कहते हैं, मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार कह रहे हैं कि आयोग ने महिलाओं के खिलाफ बयानों पर सख्त शब्दों में पार्टियों और नेताओं को निर्देश दिए थे। प्रधानमंत्री modi के मुजरा बयान पर क्या किया था बताएंगे Election Commission.
तो ये सवाल करे Prashant Tandon की आखिरकार PM Modi के मुजरा जैसे शब्दों के इस्तेमाल पर क्या एक्शन लिया गया। इसके आगे डॉक्टर Rakesh Pathak वरिष्ठ पत्रकार आज की press conference का निचोड़ निकालते हैं और क्या लिखते हैं। चुनाव आयोग की प्रेस वार्ता, क्या आज मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार दीनदयाल मार्ग के किसी ऑफिस से टूल किट लेकर आए थे क्या? क्या इस सवाल का पूरा जवाब मिला कि सूरत में नोटा का विकल्प क्यों नहीं रखा गया? इस सवाल पर गोलमोल जवाब देकर आगे बढ़ गए राजीव कुमार। चुनाव में धार्मिक ध्रुवीकरण वाले सवाल का कोई जवाब क्यों नहीं दिया? कुछ सवाल जो पूछे नहीं गए। जब मुख्य चुनाव आयुक्त ने दावा किया कि सबके हेलीकॉप्टर की जांच हुई तो पूरक प्रश्न क्यों नहीं पूछा कि क्या modi और शाह के हेलीकॉप्टर हवाई जहाज की जांच हुई? पूरे चुनाव में modi शाह सहित भाजपा कांग्रेस के घोषणा पत्र को लेकर फेक न्यूज फैलाती रही और उसको रोकने के लिए क्या किया गया? चुनाव में हेट स्पीच देने वालों पर आयोग ने क्या कार्रवाई की? आचार संहिता के उल्लंघन की जितनी शिकायतें मिली उसमें आयोग ने भेदभाव क्यों किया? आयोग ने माना कि चुनाव एक महीने पहले खत्म होना चाहिए था, तो भीषण गर्मी में चुनाव के दौरान जिनकी मृत्यु हुई उसके लिए आखिरकार कौन जिम्मेदार है? ये सवाल press conference में मौजूद तमाम पत्रकारों में किसी ने नहीं पूछे और इसी को लेकर Rakesh Pathak मीडिया पर सवाल उठा रहे हैं, हैरानी जताते हैं कि आखिरकार इतने सारे पत्रकारों में ये सामान्य सवाल क्यों नहीं किए गए? क्या किसी की हिम्मत नहीं हुई ऐसे सवाल पूछने की? और चुनाव आयुक्त कहते हैं कि मिस इंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है चुनाव आयोग के बारे में। एक सर्वे आया है, अशोक कुमार पांडे इतिहासकार इसे शेयर करते हुए कहते हैं सीएसडीएस का ये सर्वे है जिसमें कहा गया है कि पहले इक्यावन फीसदी लोगों को भरोसा था चुनाव आयोग पर, लेकिन पांच साल में हालात ऐसे बदल गए कि सीएसडीएस का सर्वे बताता है कि अट्ठाईस प्रतिशत लोगों को ही अब चुनाव आयोग की निष्पक्षता पर भरोसा है। तो अशोक कुमार पांडे सवाल उठा रहे हैं कि सिर्फ अट्ठाईस फीसदी लोग चुनाव आयोग पर भरोसा करते हैं, यानी या तो इतने ही लोग BJP के वोटर हैं या फिर BJP के वोटर्स भी चुनाव आयोग पर भरोसा नहीं करते। तो अशोक कुमार पांडे सीएसडीएस का सर्वे दिखाते हुए चुनाव आयोग को और मुख्य चुनाव आयुक्त को आईना दिखा रहे हैं। एक और बयान आपको सुनाते हैं राजीव कुमार का आज का मिस इंफॉर्मेशन को लेकर क्या बड़ा दावा उन्होंने किया और उसका भी विश्लेषण करेंगे कि चुनाव आयोग ने इस चुनाव में उसे रोकने के लिए कितना काम किया। पहले क्या कहते हैं जरा सुनिए।
Now friends, misinformation. जब, जब हमने ये, अ, इलेक्शन शुरू किया था तो हमारे दिमाग में बड़ी चिंता थी कि ना जाने किस तरीके के इस बार एआई जनरेटेड, अ, मटेरियल्स आएंगे। किसी की फोटो किसी के साथ लगा दी, किसी का वॉइस किसी के साथ लगा दी, किसी को फाइट कहीं पर दिखा दी, किसी की रैली, किसी की भीड़, किसी का कुछ, किसी का कुछ मिला दिया। आपको ध्यान में होगा कुछ नहीं हुआ ऐसा।
तो मुख्य चुनाव आयुक्त दावा करते हैं कि इस चुनाव में ऐसा कुछ नहीं हुआ। मिस इंफॉर्मेशन के लिए एआई की जरूरत क्या है, जब देश के प्रधानमंत्री ही मिस इंफॉर्मेशन फैलाते हैं विपक्षी पार्टियों के मैनिफेस्टो को लेकर कि फला की सरकार आई तो आपकी भैंस खोले जाएंगे, आपकी साइकिल छीन लेंगे, मंगलसूत्र छीन लेंगे, चार कमरे हैं तो दो कमरे छीन लेंगे, तो ऐसी मिस इंफॉर्मेशन पर आखिरकार चुनाव आयोग ने क्या काम किया, यह बताना चाहिए। और बहुत सारे दावे राजीव कुमार ने आज की press conference में किए।
और एक सोशल मीडिया को लेकर भी उन्होंने दावा किया था, तो एक खबर मैं आपको दिखाता हूं जो मिस इंफॉर्मेशन की उन्होंने बात की। ये आप देख सकते हैं, BJP का एक वीडियो आया था कांग्रेस के मैनिफेस्टो को लेकर और उसमें हिंदू मुस्लिम राजनीति की गई, तरह तरह का ये एनिमेशन का वीडियो था जिसमें बहुत विवादास्पद वीडियो था कि देश के मुस्लिमों को निशाना बनाने वाला भाजपा का वीडियो इंस्टाग्राम से हटा। तो भाजपा पर क्या एक्शन लिया चुनाव आयोग ने ऐसा वीडियो बनाने को लेकर? कायदे से बताना चाहिए था चुनाव आयोग को। मुख्य चुनाव आयुक्त राजीव कुमार शायरी सुनाते हुए विपक्षी नेताओं का मजाक तो उड़ा जाते हैं, MCC को लेकर बड़ा दावा करते हैं, लेकिन सत्ताधारी पार्टी की बात करें तो एम फॉर modi नहीं बोल पाते, ना खुद बोल पाते हैं, ना चुनाव आयोग की चिट्ठी में लिख सकते हैं। कम से कम लिख सकते थे कि आपके स्टार कैंपेनर modi जी ने गलत भाषण दिया है, उनकी भाषा सही नहीं है, लेकिन सिर्फ स्टार कैंपेनर लिखा। जैसे मीडिया सिस्टम शब्द का इस्तेमाल करता है कई बार सरकार की नाकामियों को छुपाने के लिए, प्रधानमंत्री का नाम लेकर सवाल नहीं करता, कोई बड़ी घटना होने पर सिस्टम पर सारी लानत भेज देता है। उसी तरह चुनाव आयोग ने स्टार कैंपेनर शब्द का इस्तेमाल किया। अगर मुख्य चुनाव आयुक्त सिर्फ प्रधानमंत्री पर एक्शन लेते, अगर नोटिस जारी कर देते तो कम से कम बाकी मंत्रियों को भी संदेश जाता कि ऐसे हिंदू मुस्लिम की राजनीति करना भारी भी पड़ सकता है और इस देश में चुनाव आयोग सब पर नजर रखे हुए है और सब पर कार्रवाई करने की हिम्मत रखता है। आप मुख्य चुनाव आयुक्त के दावे को लेकर क्या सोचते हैं, कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो थैंक्स के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।